इसका बाव आज का गुणिस रुपे का बजार है टोप बडी एक्वालिटी का नीचे में सतरा रुपे उपर में गुनिस रुपे आए बडी एक नमर वीज है ये क्या है हमारे लोकल भीज खतम होने को जैसे इसका बजार दोर पे ठाइट हुआ है निदो पहले इसका बजार चोड़ से लेकि सतरा रुपे के था लेकि कुछ तेजी देखरों को मिल रही है आँ तेजी इसलिए है कि हमारे यह लोकल का बीज खतम हो गया इस कारण से थोड़ा सा तेजी नहीं अभी दो गाड़ी लगी ती दो गाड़ी का बीज बिका है आज पूरी मंडी तोटल गाओं का बीज है जो सक्सेज वालत क्या है सर्दी पीछे पढ़ने लग जाती उस तेम पर इसमें दिखत आती प्याज बढ़ने में उससे हो जाता है अगर गर्मी इस टाइब की रही तो दिकत नहीं बीज हो जाएगा जो पिसान लगा रहे है उनका लिए यही जो गुज आज लगरी है इसमें गुजरात वड़ा बेष्ट है उसला लगाएगे उसका पचीस सुरुपे बजा रहे है आजगी तो हमारे पास रखा हुआ हमने पचीस सुरुपे बेचायल हो रहा है पच्छगंगा है आपके हिसाब से उसमें कुछ तेजी है नहीं उसमें तो तेज भी जिस हिसाब से चार पांस रोज से लग रहा है अब दस-पंदर दिना और प्याज लगा रहा है इसलिए बादING किसान बॉआई करेंगा प्याज वयापारी भी हो और प्याज लगानवाले किसाने इनके लिए क्यास लिए चाहते हैं कि प्याज लगाए या नहीं लगाए मैं यह संदेज देना चाहता हूं आपके जो प्याज की फसल किसान लगाएं आपके हमारे अलोरोड किसानों को पैसे मिलने की उम्मीद है अब ही क्या है आट दस रोज से बैंगलो और भारी बारिज के कारण वहां की जो नई फसल है वहां दस बार रोज अभी फसल दुबारा से डेमेज होने के चांद से है जै और हमारे यहां किसानों को पैसा मिलेगे अब के और आपके कोई दिक्कत नहीं है फसल में भी रोप कोई सिकात नहीं है फिला लेकि जो अपने मेवात में कावद है कि प्याज का टोटा हाँ जी प्याज का टोटा प्याज ही भर सकते क्योंकि एक बिगे में 60-60,000 का नुकसान है पिछले साल और इस साल अच्छी फसल होगी अगर लाग रुपे के वरे जाएगी तो पिछले साल वड़ा नुकसान बरपाई हो सकता है और किसान क्या है पिछले साल बहुत खर्च अच्छा लगा के किसान परेसान है हमारे ौक